नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Bachhwara Begusarai के बहुचर्चित मामले में नया मोड़ आ गया है, जहां अरबा गांव की पीड़िता को बछवाड़ा बीडीओ ने आमरण अनशन की अनुमति नहीं देते हुए कानूनी कार्रवाई करने की धमकी दी है। आपको बता दें कि बीडीओ डॉक्टर विमल कुमार ने अपने पत्रांक में लिखा है कि लाॅकडाउन के समय घरों से निकलने में भी मनाही है तो फिर प्रखंड मुख्यालय पर किसी प्रकार का कोई आमरण अनशन, धरना प्रदर्शन आदि की अनुमति नहीं दी जा सकती। अनुमति के बिना मुख्यालय पर आमरण अनशन करने वाले अनशनकारियों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यहाँ बताना जरूरी हो जाता है कि पिछले दिनों अरबा गांव की मुखिया ने अपने गुर्गों के साथ मिलकर पुरानी दुश्मनी का बदला लेने के उद्देश्य से ग्रामीण बउआ यादव और पप्पू यादव को रस्सी से बांधकर बेरहमी से पीटा था। घटनाक्रम की सूचना पाने पर जब गांव के सरपंच दलबल के साथ पहुंचे और साथ ही बछवाड़ा थाने के एसआई अरुण कुमार सिन्हा पहुंचे तो घायल युवकों को इलाज में भेजने के बजाय मुखिया के साथ चाय पानी करते हुए एएसआई देखे गए। उक्त घायल की पत्नी दया रानी जब थाने में मामला दर्ज कराने पहुंचे तो पुलिस ने उल्टी कार्रवाई करते हुए दोनों घायल युवकों को ही जेल भेज दिया था। साथ ही पीड़िता ने बताया कि पुलिस के कर्तव्यहीन पक्षपातपूर्ण रवैये से परेशान होकर के आमरण अनशन करने का फैसला पीड़िता के द्वारा किया गया था, मगर बीडीओ द्वारा जारी नोटिस के बाद अनशन कार्यक्रम रद्द करने के कारण पीड़िता न्याय से कोसों दूर नजर आ रही है। वहीं मामले से जुड़े वीडियो भी सोशल मीडिया में काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहे हैं। इसके बावजूद पुलिस कोई भी कार्रवाई करने में सक्षम नहीं दिखाई दे रही है। देखते रहिए the Khabardar news. नमस्कार, धन्यवाद।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।